चलिए ठीक है, फिर हम पढ़ा दे रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग, अम्लीय वर्षा, ओजोन परत का क्षय। उसमें मोस्टली पूछता है कि कौन सी गैस अम्लीय वर्षा के लिए जिम्मेदार है, कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है, कौन गैस ओजोन परत के क्षय के लिए जिम्मेदार है, मोस्टली। फिर राष्ट्रीय उद्यान आया हुआ है तो हम इंडिया का कहिए लिखा दें और यूपी का लिखा दें, ठीक ना। जनजाति हो गया है, वो इंडिया का भी आया हुआ है। हाँ चलिए कोई बात नहीं। Global warming, global glo, global warming क्या है? बहुत सामान्य सी बात है। पहली बात आप जानिए जीवाश्म ईंधन क्या है। जीवाश्म ईंधन इसमें आता है कोयला, खनिज तेल और प्राकृतिक गैस। इनको आप तीनों जान लीजिए। कोयला, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस को हम बोलते हैं जीवाश्म ईंधन। और जब इनको लगातार हम जलाते हैं, मतलब इनका हम लगातार इस्तेमाल करते हैं, तो इनसे कुछ गैसें निकलती हैं। उन गैसों के नाम है carbon dioxide gas, carbon monoxide gas, methane, तमाम गैसें निकलती हैं। सल्फर डाइऑक्साइड गैस निकलती है। ये सब गैसें जब एटमॉस्फेयर में इकट्ठा हो जाती हैं क्षोभ मंडल में, तो इकट्ठा होकर के वो काम करती हैं जो काम बादल करता है। अब जरा गौर से सुन लीजिए तो ये समझ लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। जैसे आपने देखा होगा कि जो बादलों वाली रात होती है गर्म होती है। रात गर्म होती है, दिन नहीं बता रहे हैं, रात गर्म होती है। बादलों वाली रात गर्म कैसे होती है कि जब सूरज की प्रकाश किरणें आती हैं तो चली तो आती हैं पृथ्वी पर, लेकिन लेकिन पृथ्वी के बाद जब उनका दोबारा रिफ्लेक्शन होता है या पार्थिव विकिरण के रूप में जब ऊपर जाती हैं तो बादल उनको रिफ्लेक्ट कर देता है, दोबारा दोबारा परावर्तित कर देता है। तो जब वो दोबारा आती हैं पृथ्वी पर या धरातल की सतह पर, तो अपनी एनर्जी का ज़्यादा भाग उसमें ट्रांसफ़र कर देती हैं।
तो इसलिए पूरे उस एरिया का तापमान बढ़ जाता है जहाँ तक बादल होता है। ये काम आपको दिखाई पड़ता है गाँव में जब आप जाते हैं शादियों में, तो रात को जब टेंट लगा रहता है, टेंट का ऊपरी लेयर, तो उसको आप बोलते हैं, तो उसको आप कहते हैं कि टेंट का जो ऊपरी लेयर उसको आप खोल दीजिए, और खोलने के बाद उतने दूर का तापमान थोड़ा सा कम हो जाता है। कारण, क्योंकि जब पृथ्वी से रेडिएशन होता है वो चला जाता है स्पेस में, समझ में आया? तो टेंट की ऊपर की चद्दर, ऊपरी लेयर, बादल जिस तरीके से कार्य करते हैं, ठीक उसी तरीके से वायुमंडल में पाई जाने वाली प्रदूषणकारी गैसें काम करती हैं। ये गैसें ये हैं। अगर यही इतनी गैसों की अगर एटमॉस्फेयर में लेयर बन जाए, एक परत बन जाए, तो जब सूरज जब सूरज की प्रकाश किरणें जब पृथ्वी पर आने के बाद जब दोबारा रिफ्लेक्ट होकर के जाएंगी ऊपर की तरफ, तो वहाँ से जब दोबारा रिफ्लेक्शन होगा इन गैसों के लेयर की वजह से, तो उस पूरे एरिया का तापमान बढ़ जाएगा। सही ना? जिस तरीके से टेंट की चद्दर काम करती है, जिस तरीके बादल काम करता है, उसी तरीके से गैसें काम करती हैं, क्योंकि टेंट की चद्दर की अपनी सीमा है, दूसरा बादल की अपनी सीमा है, हर जगह बादल हर टाइम नहीं रहता, लेकिन ये गैसें पूरी दुनिया में इस टाइम पर दिखाई पड़ रही हैं। और अगर पूरी दुनिया में इन गैसों की अगर लेयर पाई जाती है तो इसका मतलब ये है कि संपूर्ण विश्व का तापमान क्या होगा, बढ़ जाएगा। इसी को बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग। समझ में आया ग्लोबल वार्मिंग क्या है? इसकी खोज कहाँ हुई, जैसे इसके बारे में लोगों ने जाना कैसे, तो एक जाग्राफर उनका नाम है वालेस ब्रोकर, उन्हीं ने, उन्होंने ही ग्लोबल वार्मिंग शब्द का पहली बार इस्तेमाल किया था। ठीक इसी तरीके से दिखाई पड़ता है जो ठंडे प्रदेश हैं वहाँ पर एक हम घर बनाते हैं हरे कांच का, ऐसे अगर हरे कांच का अगर हम घर बना लें तो सूरज की प्रकाश किरणें यहाँ पर आ जाती हैं, लेकिन जब दोबारा इनका रेडिएशन होता है और जब ये जाती हैं तो जो हरे कांच की लेयर होती है वही चद्दर की तरह, टेंट की चद्दर तरह इसको दोबारा रिफ्लेक्ट कर देती है, और जब दोबारा रिफ्लेक्ट होकर के आती हैं तो अपनी एनर्जी का फिर ट्रांसफ़र कर देती हैं। तो जहाँ तक हरे कांच का घर होता है उतने एरिया का तापमान बगल के एरिया से बढ़ जाता है। इसको बोलते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव या ग्रीन हाउस इफेक्ट। जिस तरीके से ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है उसी तरीके से ग्लोबल वार्मिंग होती है। इसलिए ग्लोबल वार्मिंग को कभी कभार ग्रीन हाउस इफेक्ट भी कहते हैं। समझ में आया? अब इसका जरा इम्पैक्ट क्या, और समझ में आया कि नहीं समझ में आया? थोड़ा पानी है क्या? अरे हम पानी पिए नहीं।
सुनिए, इसका इम्पैक्ट क्या होगा, इसका प्रभाव। अच्छा, इस, इसके कारण क्या है? एक कारण तो ये है जीवाश्म ईंधन का प्रयोग। दूसरा कारण है निर्वनीकरण। निर्वनीकरण समझ रहे हैं, जंगलों को काटा जाना। कारण पूरा तरफ से लिख दें। इसके कारण कौन कौन से हैं? पहला, जीवाश्म ईंधन का प्रयोग, सही ना। दूसरा, निर्वनीकरण मतलब जंगल को काटा जाना। तीसरा, कंक्रीट का निर्माण। कंक्रीट मीन्स सीमेंट, पानी, बालू, कंकड़, पत्थर, इन सबको मिलाने के बाद जो संरचना प्राप्त होती है उसको बोलते हैं कंक्रीट। कंक्रीट की सड़कें, कंक्रीट के भवन, ये दो ऐसी चीज़ हैं जो तापमान को बढ़ाते हैं। तीसरा, प्ला-, नेक्स्ट, प्लास्टिक और पॉलीथीन, सही ना। और जो आप विलासिता वाले सा-, संसाध-, साधनों का इस्तेमाल करते हैं, एयर कंडीशन का इस्तेमाल करते हैं, तमाम इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, वो सब इनके कारण है। सबसे बड़ा कारण है जीवाश्म ईंधन का प्रयोग, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस का इस्तेमाल। दूसरा, जंगलों को काटा जाना। जंगल हम क्यों काटते हैं? क्योंकि हमको दो तीन काम करना होता है। पहला, कृषि क्षेत्र का विस्तार करना। दूसरा, उद्योग के लिए जो खनिज निकलता है उसके खनन के लिए हमको जंगल को काटना पड़ता है, काट, काटते हैं। नगरों का विस्तार के कारण जंगल को काटते हैं, इसलिए जंगल को लगाया जाना चाहिए। तो ये हो गया। तीसरा, चौथा, तीसरा, कंक्रीट की सड़कें। कंक्रीट की सड़कें, कंक्रीट के भवन, जितने भवन आज आपको दिखाई पड़ रहे हैं सब कंक्रीट के बने हुए हैं। अगर आप थोड़ा सा पचास साल पहले चले जाएंगे तो सब घर लगभग कच्चे थे, कच्ची मिट्टी से बने हुए थे। आज पक्की मिट्टी से बने हुए घर हैं और पक्की मिट्टी से भी ज़्यादा खतरनाक है कंक्रीट से बने हुए। तो आजकल सड़कें भी तमाम बनाई जा रही कंक्रीट की, तो ये ग्लोबल वार्मिंग का एक बड़ा कारण है। चौथा, प्लास्टिक और पॉलीथीन का प्रयोग। प्लास्टिक और पॉलीथीन के प्रयोग से भी इसका तापमान बढ़ जाता है एटमॉस्फेयर का, जिसको हम ग्लोबल वार्मिंग बोलते हैं। ठीक, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से लू जो होती है, लू, उसका ड्यूरेशन बढ़ जाता है और लू की इंटेंसिटी बढ़ जाती है। इसको बोलते हैं हीट वेव। जैसे आपने देखा होगा लोग कहते हैं कि बाहर जाना नहीं, लू चल रही है। लू क्या चलती है? भारतीय मौसम विभाग बताता है कि जब मैदानी क्षेत्रों का तापमान 40 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा हो जाए और पर्वतीय क्षेत्र का तापमान 30 डिग्री सेंटीग्रेड ज़्यादा हो जाए तब उसको बोलते हैं हीट वेव। और जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग होती जाती है, जंगल काटे जाते हैं, वैसे वैसे हीट वेव का प्रभाव बढ़ता जाता है। इसीलिए लू का ड्यूरेशन बढ़ गया है। इसका इम्पैक्ट क्या होगा? फसलें खराब हो जाएंगी।
नई नई बीमारियाँ पैदा हो जाएंगी। जहाँ गेहूँ होता था उसको और पानी की जरूरत पड़ेगी, सरफेस वाटर खत्म हो जाएगा, बिल्कुल कम हो जाएगा। फिर ग्लेशियर पिघल जाएंगे, सही ना, ग्लेशियर पिघल जाएंगे तो जाहिर सी बात है नदियों में गर्मी में बाढ़ आ जाएगी, बाढ़ आ जाएगी तो समुद्र तटीय क्षेत्र और द्वीपीय क्षेत्र डूब जाएंगे, समुद्र का जलस्तर ऊपर उठ जाएगा। ये सब इसके इम्पैक्ट है। समझ में आया? कंक्रीट वाला बता दें, अरे आप पक्की सड़क पर आप बैठ जाइए और पेड़ के पास बैठ जाइए, आपको एहसास हो जाएगा। नहीं, आज से आप जान लीजिए, ये फार्मूला बे फिजिक्स का है। जो चीज़ जल्दी गर्म होती है वो चीज़ जल्दी ठंडी हो जाती है। रेत में हाईएस्ट टेम्परेचर का मेजरमेंट करते हैं, उच्च तापमान को रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन रात को अगर आप जाएंगे तो आपको ठंडक के एहसास होगा, क्योंकि जितनी जल्दी वो गर्म होती है उतनी जल्दी ठंडी हो जाती है। समुंदर देर में गर्म होता है, इसलिए देर में ठंडा होता है। कंक्रीट जल्दी गर्म होती है, जल्दी ठंडी होती है। इसको कौन कम कर सकता है? सिर्फ और सिर्फ पेड़ कम कर सकता है। आप कभी आप जाइए, पक्की सड़क पर आप चलते रहिए हाईवे पर, और बगल में कोई पेड़ हो, आप पेड़ के नीचे बैठ जाइए, आपको वहाँ तापन प्रभाव कम हो जाएगा। कंक्रीट की सड़क पर जाएंगे तापन प्रभाव बढ़ जाएगा। कच्ची सड़क पर जाएंगे कंक्रीट की सड़क से कम तापन प्रभाव होगा। खेत में जाएंगे और तापन प्रभाव कम हो जाएगा, पेड़ नीचे चले जाएंगे और तापन प्रभाव कम हो जाएगा। कहते हैं लोग, अभी जब हम सुबह आते हैं बताते हैं, हम खुद ही बताते हैं, हमको एहसास होता है कि आप क्योंकि गांव से आते हैं इसलिए आप जैकेट पहन के आते हैं। आज से दस दिन पहले बता रहे हैं, क्योंकि सुबह ठंडक रहती है। क्यों ठंडक रहती है? क्योंकि खेत में सिंचाई हुई रहती है, पेड़ हैं, फसलें हैं, और आप यहाँ कंक्रीट की सड़कों के बीच में रहते हैं, इसलिए आपको गर्मी के एहसास नहीं होता। दूसरा, आप जहाँ रहते हैं वहाँ पर जीवाश्म ईंधन के प्रयोग से ये सब गैसें निकलती रहती हैं, इसलिए यहाँ पर हीट वेव प्रभाव ज़्यादा होता है। लोग कहते हैं हाँ, बस इतना, वो भी हम देख रहे हैं, घड़ी भी ना। दूसरा बात सुन लीजिए, अम्लीय वर्षा क्या है? अगर आ जाए सवाल के बताइए, इसको ज़रा सुन लीजिए क्योंकि आपको टिक करना है। ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार मुख्य रूप से गैस है, सही। ग्लोबल वार्मिंग को उत्पन्न करने में या ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव को पैदा कर, को पैदा करने में किस गैस की इंटेंसिटी ज़्यादा है? तो मीथेन है। इससे कई गुना ज़्यादा इसकी इंटेंसिटी होती है कि ये ग्लोबल वार्मिंग को पैदा करती है। तीसरा, तीसरा सवाल, अगर आ जाए ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव को पैदा करती है या ग्रीन हाउस प्रभाव को पैदा करती है, पहला लिख दे जलवाष्प, दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड, तीसरा मीथेन, तो जलवाष्प सही हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक ना। इसको हम लिखा देंगे, क्लियर।
अब ये गैस क्या कहलाती है, इसको बोलते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड गैस तो ही है, इसको बोलते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड गैस को दमघोटू गैस, क्योंकि अगर इस गैस के एटमॉस्फेयर में कोई आदमी रहे तो आदमी के ब्लड में जो हीमोग्लोबिन पाया जाता है वो कार्बन मोनोऑक्साइड से रिएक्शन कर लेता है और एक कंपाउंड बनता है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनता है, उसका नाम है कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन। और रक्त में ऑक्सीजन का प्रवाह, ब्लड में जो ऑक्सीजन का फ्लो होता है वो रुक जाता है और आदमी मर जाता है, इसलिए इसका नाम है दमघोटू गैस। फिर इसको पूछता है गोबर गैस की मुख्य गैस कौन है, प्राकृतिक गैस की मुख्य मुख्य गैस कौन है, मीथेन है। धान के खेत में मिलती है, जानवर जुगाली करते हैं तब मिलती है। अभी हम C N G L P G लिखा देंगे, ये साइंस का कोर्स है लेकिन लिखा देंगे, तो ये मिलती है। पूछता है अम्लीय वर्षा के लिए कौन जिम्मेदार है, तो एक ये जिम्मेदार है सल्फर डाइऑक्साइड, दूसरा जिम्मेदार और है भी बताते हैं। इतनी बात समझ में आई? सुन लीजिए अम्लीय वर्षा क्या है। अम्लीय वर्षा आज हम आपको बताएंगे कि जो आप पुराने लोग बताते थे सही बताते थे। ये बताइए कितने लोग मछली खाते हैं? मछली कितने लोग खाते हैं? कोई नहीं खाता। आप किस महीने में आप मछली नहीं खाते? हमको एक पुराने आदमी ने बताया था, वो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे लेकिन वो बताया सही थे। उन्होंने बताया था जिस महीना में अर्रा ना हो उसी महीने मछली नहीं खाना चाहिए। बहुत होशियार आदमी थे। पुराने लोगों के पास बैठने से अनुभव मिलता है। ज़रा सुनिए, हम बताते हैं कि रा नहीं बताते, बताते जिस महीने में आर ना हो। आप चेक करिए मई, जून, जुलाई, अगस्त, चार महीने में मछली नहीं खानी चाहिए क्योंकि इसमें आर नहीं है। ज़रा सुनिए ऐसा क्यों है? एक बात और कहते हैं, दोनों को कनेक्ट कर देंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। लोग कहते हैं कि पहली बारिश से भीगना नहीं, नहीं फोड़ा फुंसी हो जाएगा। दोनों को लेकर इकट्ठा कर दे तभी समझ में आ जाएगा। वो लोग कहना चाहते हैं कि ऊपर से कुछ ऐसा गिरता है जो फोड़ा फुंसी को पैदा करता है, इसलिए पहली वर्षा में आप बाहर न निकलिए। वो जो फोड़ा फुंसी पैदा करता है वही एक्चुअल में अम्लीय वर्षा है, क्योंकि पहले भी बड़े स्तर पर गोबर के कंडे जलाए जाते थे, लकड़ियाँ जलाई जाती थी, इन सब से निकलने वाली सल्फर डाइऑक्साइड गैस अम्लीय वर्षा को पैदा करती थी। कैसे, जरा देखिए। अगर हम लगातार जीवाश्म ईंधन का प्रयोग करेंगे और तमाम इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करेंगे तो सल्फर डाइऑक्साइड गैस और नाइट्रोजन ऑक्साइड गैस दो गैसें निकलती हैं और ये वायुमंडलीय जलवाष्प के साथ क्रिया करके सल्फ्यूरिक एसिड बनाती हैं और नाइट्रिक एसिड बनाती हैं।
और ये दोनों जब पानी के साथ या ओस के साथ ज़मीन पर गिरता है तो उसी को बोलते हैं अम्लीय वर्षा। आप ज़रा बताइए, अगर एटमॉस्फेयर में ये सब गैसें हों और पानी बरसे, उससे रिएक्शन कर लें तो अम्ल बन जाएगा। यही अम्ल वर्षा और ओस के साथ नीचे गिरेगा, उसको अम्लीय वर्षा बोलेंगे। और अगर पहली वर्षा होगी तो अम्लीय वर्षा होगी, अम्लीय वर्षा होगी तो आपको बता दें कैसे आप करेंगे। अब तो बैटरी सूखी वाली आती है, पहले बैटरी पानी वाली आती थी, उसको पानी पर उ, उ, उस पानी को गिरा कर ज़मीन पर चेक कर लीजिए, समझ में आ जाएगा। हाँ हाँ, ठीक, कोई बात नहीं, बस हमको एसिड से मतलब है, क्योंकि अगर अम्ल अगर है तो जाहिर सी बात ज़मीन बॉयल हो जाएगी। आप ज़रा सोचिए, वो अगर पेड़ पर गिरे अम्लीय वर्षा तो पेड़ की पत्तियाँ कट छट जाएंगी, पेड़ सूख जाएगा। जो मछलियाँ ऊपर रहती हैं उन लोगों ने ये नहीं बताया कि जो वो मछलियाँ बीमार होती हैं जो मछलियाँ ऊपर रहती हैं, जैसे रोहू मछली ऊपर रहती है, तो आप देखे होंगे बारिश के दिन में जो रोहू मछली बिकती है उस पर तमाम स्पॉट रहते हैं, वो बीमार मछली होती है, वो अम्लीय वर्षा वाली मछली होती है। और अम्लीय वर्षा जून से स्टार्ट होती है, अरे मई से स्टार्ट होती है, मानसून के पूर्व वर्षा भी मानसून के बाद तक और लगभग अगस्त तक जाता है। इसलिए ऊपर रहने वाली मछलियों पर जब वो अम्लीय वर्षा होती है तो मछलियाँ घायल हो जाती हैं और वहाँ कोई डॉक्टर तो होता नहीं, वो नासूर बन जाता है, उसको आप खा लेंगे तो आप भी बीमार पड़ जाएंगे। और अगर यही आपकी बॉडी पे गिर जाएगा, फोड़ा फुंसी हो जाएगा। ये अम्लीय वर्षा होता है। अगर ये पत्थर पर गिरे, ऐतिहासिक इमारत पर गिरे, तो इमारत क्या है, पत्थर है, इमारत तो कुछ होता नहीं, इमारत क्या है, पत्थर है। पत्थर पर रोज अगर वही एसिड गिरती रहे, एक दिन पत्थर क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। पत्थर का टूटना ही उस बिल्डिंग का गिरना है, सही ना? इसका मतलब बिल्डिंग गिर जाएगी। इसीलिए इसका नाम है स्टोन कैंसर, स्टोन कैंसर बोलते हैं, पत्थर का कैंसर है ये। अब आप जरा सुनिए, <clears throat> Mathura तेल रिफाइनरी है, बगल में ताजमहल है आगरा में। मथुरा तेल रिफाइनरी के कारण पूछता है ताजमहल का रंग पीला होता जा रहा है, कारण अम्लीय वर्षा। अम्लीय वर्षा का कारण ये गैस। इसका मतलब है कि अगर ताजमहल को बचाना है तो मथुरा तेल रिफाइनरी को हटाना पड़ेगा, तो अम्लीय वर्षा ना हो, सही। तो अगर पूछे ताजमहल का रंग पीला होता जा रहा है सल्फर डाइऑक्साइड गैस के कारण, फिर उसका कारण क्या है, मथुरा तेल रिफाइनरी या कोई कोई तेल रिफाइनरी होगी, जब तेल रिफाइन होता है तो ये गैस ज़्यादा निकलती है। समझ में आया? अब आप ज़रा बताइए, ये सब ज़्यादा कहाँ होगा, जहाँ इन सब का इस्तेमाल होगा। इन सब का इस्तेमाल कहाँ होता है, औद्योगिक क्षेत्र में, नगरीकृत क्षेत्रों में। गांव में इनका इस्तेमाल कम होता है, इसलिए अम्लीय वर्षा शहर में ज़्यादा होगी कि गांव में?
इसीलिए लोग कहते हैं कि मुंबई में, मुंबई से आप आए हो, कहाँ रहते हो? मुंबई में रहते हो, इसीलिए तुमको जो है थोड़ा फुंसी हो गई है, क्योंकि वहाँ पर अम्लीय वर्षा हुई थी, क्योंकि वहाँ पर बड़े स्तर पर इसका इस्तेमाल होता है। नहीं, गांव में आप जाएंगे धीरे धीरे कम हो जाएगा। या एक बारिश में गांव का जो ये सब होगा चला जाएगा ज़मीन में, लेकिन शहर वाला दो तीन दिन में गिरेगा। इसलिए अम्लीय वर्षा के ड्यूरेशन औद्योगिक और नगरीकृत क्षेत्र में ज़्यादा होता है। समझ में आया? दो कैसे याद रखना है। फिर ओजोन परत का क्षय शायद हमने लिखा है वायुमंडल वाले में, बताया एक बार फिर बता दे रहे। वायुमंडल में पांच परतें हैं, नीचे से क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य, फिर आयन, फिर बाह्य मंडल। ये क्रम भी आपको मालूम होना चाहिए अगर आप Indian Geography है। जो दूसरी लेयर है समताप मंडल, उसमें 20 से 35 किलोमीटर की मोटाई में ओजोन गैस है, ओजोन परत है, ओजोन गैस। ओजोन गैस क्या है? फिर वही मछली वाली बात, सड़ी मछली की तरह गंध वाली गैस है, विषैली गैस है, ज़्यादा सूंघ लेंगे तो फिर काम खराब हो जाएगा। सड़ी मछली तरह गंध वाली गैस है, लेकिन जीवन रक्षक है। अगर ये सपोज कीजिए ऊपर 20 से 25 किलोमीटर की मोटाई में ओजोन परत है, तो ओजोन परत जब ऊपर से प्रकाशीय किरणें आती हैं, कॉस्मिक रेज आती हैं, तो उसमें अल्ट्रावायलेट रेज भी आती है, पराबैंगनी किरणें, उसके लगभग सत्तानवे परसेंट भाग को ये एब्जॉर्ब कर लेती है, तो रिफ्लेक्ट कर देती है, मतलब पृथ्वी पर आने नहीं देती है। अगर नहीं आती है तो ये काफ़ी फायदेमंद हमारे लिए होता है, क्योंकि अगर वो अल्ट्रावायलेट रेज आ जाएं तो पृथ्वी पर कई बीमारियां पैदा हो जाएंगी। पहला स्किन डिजीज़, चर्म रोग, दूसरा स्किन कैंसर, तीसरा ग्लोबल वार्मिंग, चौथा जो पीयूष ग्रंथि होती है उसका विकास रुक जाता है। इसका मतलब यह है कि तीन चार फैक्टर इस पर काम करते हैं, सही ना। अब जरा देखिए, वो जो ओजोन गैस है, ओजोन गैस की जो परत है, इसकी मोटाई का मेजरमेंट किससे करते हैं ये पूछता है, डॉब्सन इससे करते हैं, डॉब्सन यूनिट उसकी है। फिर ओजोन परत पाई कहाँ जाती है? समताप मंडल में, 20 से 25 किलोमीटर की मोटाई में पाई जाती है, ठीक। अब ये ओजोन होल क्या है? <clears throat> ये इतनी मोटी परत है, यहाँ पर अगर आप इस्तेमाल करें air condition, refrigerator, cold storage, perfume, foam के गद्दे, इन सब का इस्तेमाल अगर आप करेंगे तो तमाम गैसें निकलेंगी, जिसमें सी एफ सी है, नाइट्रोजन के ऑक्साइड भी हैं, खास करके सी एफ सी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ये गैसें क्या करती हैं, ये ओजोन के साथ रिएक्शन कर लेती हैं, रिएक्शन कर लेंगी। थोड़ा बता दें क्या आगे, ये ऐसे है, ये ऐसे होता है। ये रिवर्सिबल रिएक्शन है। ओजोन टूट तो जाती है लेकिन दोबारा ऑक्सीजन बनती नहीं है और ओजोन परत पतली हो जाती है। जो ओजोन परत पतली होती है उसको बोलते हैं ओजोन होल। ओजोन परत का पतला होना ही ओजोन होल कहलाता है। ओजोन होल की खोज ब्रिटेन का एक वैज्ञानिक है जोसेफ फारमैन, उन्होंने किया था 1985 में, जब वो अंटार्कटिका महाद्वीप पर सर्वे कर रहे थे तब लोगों को जानकारी हुई 1985 में। तो 16 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी को कनाडा का एक शहर शहर है मॉन्ट्रियल, वहाँ पर ओजोन परत के संरक्षण के लिए एक समझौता हुआ जिसका नाम है मॉन्ट्रियल समझौता। मॉन्ट्रियल समझौते में जो 16 सितंबर डेट है, इसीलिए पूरी दुनिया में 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। इसी तरीके से ग्लोबल वार्मिंग को लेकर के, जलवायु परिवर्तन को लेकर के कॉप 26 की मीटिंग हुई थी। कहाँ हुई थी? ग्लासगो में, स्कॉटलैंड का शहर है। और कॉप 27 की मीटिंग अभी हुई थी, मिस्र का एक शहर है शर्म अल शेख, वहाँ हुआ था। तो ये आपको जानना पड़ेगा। ठीक, लिखाएं, लिखिए ग्लोबल वार्मिंग, बोलें, लिखिए। कल भी देर हो जाएगी क्या? है कि नहीं? पूछ लेते कि कल देर हो तो फिर एक दिन दो तीन घंटा ले ले। चलिए सैटरडे को और दिन छोड़ दें क्या? वो अपना पढ़ा लें, ज़्यादा उनको पढ़ाना है ना शायद, बात कर लेते हैं। हाँ, एक दिन में क्या वही वो बताना, राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय अभ्यारण्य, थोड़ा गरा वरा बता देंगे, दो दिन दो घंटे लगेगा एक दिन, है ना। बात कर लेते हैं आज, आज आप बात कर हमको बताइएगा, ठीक है। लिखिए ग्लोबल वार्मिंग, एक्चुअली हमारा भी क्लास रहता है ना दूसरी जगह, हम देखते रहते हैं। लिखिए ग्लोबल वार्मिंग शब्द का, ग्लोबल वार्मिंग शब्द का सबसे पहले प्रयोग, सबसे पहले प्रयोग वालेस ब्रोएकर महोदय ने किया था। वालेस, वालेस ब्रोएकर लिख दें, लिख ही देते हैं, वालेस ब्रोएकर महोदय ने किया था। ग्लोबल वार्मिंग का तात्पर्य है, ग्लोबल वार्मिंग का तात्पर्य है संपूर्ण विश्व के तापमान में वृद्धि, संपूर्ण विश्व के तापमान में वृद्धि।
विश्व के तापमान में वृद्धि। ग्लोबल वार्मिंग के लिए निम्नलिखित कैसे जिम्मेदार हैं? ग्लोबल वार्मिंग के लिए निम्नलिखित गैसें उत्तरदायी हैं। वार्मिंग के लिए निम्नलिखित गैसें उत्तरदायी हैं। ऐसे लिखिए, carbon dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide, carbon monoxide, methane, sulphur hexafluoride, sulphur hexafluoride S F six, sulphur hexafluoride S F six, C F C इत्यादि। मुख्य रूप से कार्बन डाइऑक्साइड गैस है। सल्फर हेक्साफ्लोराइड, इतना कठिन बेकार है बोल क्या गया। इसके बाद हम क्या बोले, सी एफ सी लिख लीजिए। बदल ग्लोबल वार्मिंग के निम्नलिखित कारण हैं। ग्लोबल वार्मिंग के निम्नलिखित कारण हैं। पहला, जीवाश्म ईंधन, ब्रैकेट में लिखिए कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस। दूसरा, निर्वनीकरण, निर्वनीकरण माने जंगल की कटाई, निर्वनीकरण। तीसरा, निर्वनीकरण। कंक्रीट का प्रयोग, कंक्रीट, कंक्रीट का प्रयोग। नंबर चार, प्लास्टिक और पॉलीथीन, प्लास्टिक और पॉलीथीन। ग्लोबल वार्मिंग के निम्नलिखित प्रभाव हैं।
निम्नलिखित प्रभाव हैं। ठीक है, कल।